हेलो डियर स्टुएंट्स मैं हूँ ब्रम्देव सिंग आज मैं आप लोग को ग्रैमर का टॉपिक हूँ ठीक है ना हूँ के बारे में आप तो में डिस्कॉस करूंगा देखेगा अब जैसे बार्ड है हमारा हूँ इसकार्थ क्या होता है कौन किसने और किसने और यह भी लख सकते हैं आप किना किनने यह आपका अर्थ होगा हूँ का क्लिर बात हो गई अब अगर हम से present indefinite में लेते हैं अब इसे हम अगर present indefinite में लेते हैं फू को present indefinite tense में आप ले दीजिए ठीक है तो हू question पूछने का कारिकरता है नमबर बनाती है इस चे question पूछा जाता है affirmative sense में रहता है question तो पूछा जाता है लेकिन ये प्रियोग जो होता है वो affirmative sense में यूज होता है ठीक है समझ में रहा है ना ठीक है और ये उत्तर देगा अगर question से question पूछेंगे आप तो उत्तर जो देगा उसमें subject मिलता है subject को खोजता है आप आप आपको समझते चलेंगे who से question पूछा जाता है who affirmative sense में प्रियोग होता है who subject को खोजता है इसलिए आपने देखा होगा इसके साथ S और E S का नियम लाग वह होता है do या डज इसके साथ नहीं आता है तो नियम बनता है कि who के साथ do या डज का प्रियोग helping verb के रूप में नहीं करते हैं यहाँ पर आप लिख सकते हैं note क्या लिखेंगे देखी मैं बता दी रहाँ आपको क्या लिखेंगे note लिखेंगे note who के साथ do डजव helping बर्व के रूप में नहीं होता है who के साथ do डजव बर्व के रूप में do डजव helping बर्व के रूप में यूज नहीं होता है प्रियोग नहीं होता है प्रियोग जोड़ दी यहाँ पर प्रियोग नहीं होता है ठीक है यह मैंने आपको बता दी कि अब हम लेते हैं एक्जम्पल जैसी कि देखिएगा कुश्चन पूछा जाता है अब सब्जेक्ट को खोचता है तो मैं यह तीनों यह आपको पहले प्रमारित कर दूँ यह तीनी चीज़े कैसे होती है कौन कौन रोता है कौन रोता है मैंने आप सो कुश्चन पूछ लिया तो आपने बोला आप इसको कुश्चन कर रहा है तो आप इंगले सका बनाएंगे हूँ Vips कौन के एंगर ही हुग हो गई और Vip भई रोता है götinkने नमर्ह रहे नहीं रोते हैं तो हैं नहीं भई टे होते तो वह औचन का होता रोता है एक है तो रूल लागू होते हैं तब ही तो ऐस लग गा ये अब बताया सब्जेक्त कुछ होजता है तो आप अच्छा इसका उत्तर दो अब ये तो कुशन रहा इसका आंसर दीजी आप answer देंगे न तो आपने ख़या बच्चा उत्तर क्या दिया आपने बच्चा रोता है बच्चा रोता है the child तो मैंने क्या कहा who subject होजता है कौन गाय हुआ किसे दे गया child को तो यह subject था है आपर भी यह है तो इस subject हो खोजता है कहें लिख सकते हैं तो हूँ ने किसको खोजा चाइल्ड को और एक्जम्पर ले ले कौन-कौन पढ़ता है तो क्या हूँ reads या studies कौन-कौन पढ़ता है अब तो मने कहा कौन-कौन पढ़ता है एक दो नाम ले दोग तो वह बचन बन जाएगा एक नाम लेगए हैं तो खोन-कौन फोई रीड कौन-कौन पढ़ते हैं यह तो मैंने बोला नहीं तो इसका मतलब कि पढ़ता है तो क्या बनाया तो शोहन को देखा हुगा यह इसे देगा सोन को तो मैंने आप सब्जेक्ट को खोजता है तो किसको खोजता है सब्जेक्ट को तो फिर लुखोगे हुई उगल टू सोहन यह बास समझ में आगी होगी अगली बात आती है अगली बात हम सुरू करते हैं तो अगली बात को देखिएगा अब अगली बात रही है रहती है कि हुग के साथ हमें डूड़ लगाना कब है देखिएगा एक बात हो गई दूसरी बात चलती है हुग के साथ डूड़ लगाना है यदि हिंदी की बाके में कौन सब्द दिया हुग हिंदी की बाके में कौन सब्द दिया हुग ठीक है और उसमें करना करना मतला हुग करते हैं ठीक है ना करते हुग करता हुग करती है करते हैं करते हो करता हुग करती है ना सब्द दिया हुग तो करने की अंग्रेजी डू या डज बहिए डज कोई अपने बर्पत है ने एस लगा थी तो डज बने गई तो क्या है डू तो तो डू या डज सेंटेंस में मैं वर्व की तरह यूज होते हैं नकी अब कि अग्रेज़ की तो जब सेंटेंस में करना सब्द दिया होगा तो द्यां रखना करने की अंग्रेजी हम क्या लगाते हैं करने की अंग्रेजी लगाएं उसमें कर जैसे कारिया एक जमपर ले लो कारिया कोन करता है और इसके अंग्रेजी क्या बनाओगे तो हू की सब सेंटेंस लगाओगे कि करने क्या लगाओगे दू लग गया क्या लगाओगे यस अरे उवारान तुम्हु डज दा अबस्द पर चीजी क्या है यह मैंन वर्व क्या है मैंन वर्व क्योंके करने की इतों अंगर इस पहलें गए तो हु डजडा वर्ग तो मझा अभी भी हाँ पर हेलफ वर्व नहीं आ पाई तो इसका सूत्र क्या बना फू पिलस दू या डज पिलस ओ डबलू अधर बर्ड अधर बर्ड में अब्जेक्ट्वी हो सकता है ठीक है एक और एक्जम्ब लेजिए इस कार्यक को कौन करता है ठीक है फिर करना सब्दा गया ठीक है ना तो क्या बनाएंगे हू डज दिस बर्ड अब आप देखें कि अब तीसरे बात पहुंचिएगा अगर यदि कौन सब्द के साथ साथ नहीं सब्द भी दिया हो तो डू या डज तो डू या तो डू या डज प्लस नौट प्लस नौट हेल्पिंग बर्व की तरह प्रयोग करते हैं तो डूर्पिंग बर्व की रूप में हेल्पिंग बर्व की रूप में ठीक है अब यहां में बर्व नहीं है इस तरह से में बर्व की रूप में प्रियोग करेंगे जैसे रोहित को कौन नहीं जानता है क्या बनाएंगे अब इसका फर्मुला क्या बना अब लगा क्या बनेगा भू दू या डच प्लस नॉट प्लस एम बी की फर्स फर्म ठीक है प्लस उडब एक वा ले लीजे सचिन को कौन नहीं प्लाता है क्या हू डज नॉट टीच सचिन तो देखा हू शूत्र में देखा हू डज नॉट डू नॉट उसका मैं एनवर की अम बी की फर्स फर्म उसका ओ डबू ऐसे ही देखा हू डू नॉट डज नॉट ठीक है अम बी की फर्स फर्म और यह ओ डबू में सच्छे तो इस तरह से हमारा हू का प्रियोग हो गया क्या कैसी का हमने हू का प्रियोग अफर्मेटर में करते हैं है ना जैसे कि अभी आपने देखा हू कैसे कैसे होता कुस्चन पूछता है अफर्मेटर सेंस में भी होता है सब्जट की खोज करता है जैसे मैंने आपको यह खोज करके अभी बताई थी ठीक है ना तो इस तरह से आपके मैं समझता हूँ समझ में आ गया होगा और जब आप एक चीज को वीडियो को पहुच करकर देखेंगे तो मैं समझता हूँ आपकी सब को समझ में आ जाएगा तो आज के लिए बस इतना ही थेंक्यू हवा नाइस डे